Hi guys, welcome back. मेरी तबीयत ख़राब थी सो दोस्तों इसलिए कल वीडियो नहीं आ पाई, बट आपके काफ़ी सारे मैसेजेस आए जिससे मुझे बहुत अच्छा फील हुआ। सो आज मैं वीडियो कंटिन्यू कर रही हूँ Love In The Air का पार्ट नंबर थर्टी। गाइस वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक एंड शेयर कीजिएगा और अपना सपोर्ट इसी तरीके से मेरे साथ बनाए रखिए। चलिए तो वीडियो का एक्सप्लेनेशन शुरू करते हैं। सो स्टार्टिंग में सिग और रेन को क्लासरूम में दिखाया जाता है जहाँ पर वो अपने असाइनमेंट्स को लेकर डिस्कस कर रहे होते हैं। तभी वहाँ पर आ जाता है स्काई भी। यहाँ पर वो दोनों पूछने लगते हैं स्काई से कि टीचर ने क्या बोला तुम्हारे असाइनमेंट को देखकर। स्काई कहता है उन्हें मेरा असाइनमेंट काफ़ी पसंद आया। यहाँ पर सिग कहने लगता है ओ my God, सिर्फ टीचर ने मुझे ही लेक्चर दिया है। यहाँ पर वो कहने लगता है कि मुझसे टीचर पूछ रहे थे कि तुमने आर्किटेक्चर स्टडी करने का क्यों सोचा, तो मैंने टीचर को ऑनेस्ट जवाब दे दिया कि मेरी मदर ने बोला था कि तुम ये स्टडी कर सकते हो। यहाँ पर वो दोनों कहने लगते हैं फिर आगे क्या कहा, तो यहाँ पर बताता है सिग उसके बाद क्या टीचर ने फ़ोन निकाला और मेरी मॉम को खरी खोटी सुनाने लगे कि तुम्हारा बेटा बिल्कुल पढ़ाई नहीं करता है, साथ में मुझे भी बहुत कुछ बोला और फिर क्लासरूम से निकाल दिया। तो उसकी ये बातें सुन के वो दोनों फिर यहाँ पे हंसने लगते हैं। तभी हम देखते हैं यहाँ पर स्काई को उसके पास मैसेज आता है पाई का। पाई उससे कहता है कि आज रात मेरी रेस है तो मैं लेट आऊँगा, क्या मैं तुम्हारे लिए डिनर में कुछ लेके आऊँ। यहाँ पर काफ़ी स्माइल करता है उस मैसेज को देख के स्काई और उससे कहता है तुम्हारी रेस के लिए गुड लक और डिनर मैं खुद कर लूँगा। तो यहाँ पर सिग और रेन उसे काफ़ी ध्यान से देख रहे होते हैं। पाई का एक और मैसेज आता है स्काई के पास, उसमें लिखा होता है अगर मैं रेस में जीत जाता हूँ तो मुझे क्या मिलेगा। यहाँ पर उसे रिप्लाई करता है स्काई अगर तुम हार भी गए तब भी तुम जो चाहो वो तुम्हें मिल सकता है। ये मैसेज पढ़ के पाई का एक और मैसेज आता है जिसमें लिखा होता है सच बोल रहे हो ना तुम, तुम्हारे इस रिप्लाई को मैं प्रिंट आउट करके निकलवा लूँगा और अपने पास रखूँगा, अपनी बात से पीछे मत हटना। फिर इस मैसेज को पढ़ के यहाँ पे स्काई काफ़ी ज़्यादा हंसने लगता है। तो उससे कहते हैं यहाँ पर सिग और रेन क्या बात है। सिग कहने लगता है तुम तो पूरे के पूरे प्यार में पागल हो गए हो। और वो आगे कहने लगता है बस एक मैं ही बचा हूँ सिंगल जो कि असाइनमेंट में लगा रहता हूँ, मैं भी जा रहा हूँ अपने लिए लवर ढूंढने। यहाँ पर स्काई उससे कहता है मुझे इस तरीके से टीज मत करो, लेकिन सिग उससे कहता है नहीं मैं सच में अपने लिए लवर ढूंढने जा रहा हूँ ताकि तुम्हारी तरह मैं भी स्माइल कर सकूँ। अब वो वहाँ से फिर चला जाता है। यहाँ पर जो स्काई होता है वो फिर से अपने फ़ोन को ही देखने लगता है और स्माइल कर रहा होता है। तो यहाँ पर उसे रेन कहने लगता है मानना पड़ेगा पाई को, उनके एफ बी अकाउंट में तुम्हारे ही फ़ोटोज़ है, काफ़ी सारे फ़ोटोज़ उन्होंने पोस्ट किए हैं तुम्हारे। उसकी ये बात सुन के स्काई स्माइल करने लगता है। आगे रेन कहने लगता है तुम्हें पता है क्या आज रात रेस है पाई की, क्या तुम चलना चाहोगे मेरे साथ उसकी रेस देखने। तुमने शायद देखा नहीं होगा लास्ट टाइम, पर वो काफ़ी कूल लगता है जब वो रेस करता है, बोलो क्या चलोगे मेरे साथ। यहाँ पर उसे कहता है स्काई मैं जानता हूँ कि वो काफ़ी कूल दिखता है।
रेन कहता है ओह तो तुम्हें पता है। यहाँ पे फिर रेन कहने लगता है कि इस सेमेस्टर को ओवर होने में कितना टाइम बाकी है। स्काई उससे कहता है वन वीक और वो उससे कहता है क्या तुमने अपना फाइनल प्रोजेक्ट कंप्लीट कर लिया है। रेन कहता है नहीं, अभी तक मेरा फाइनल प्रोजेक्ट कंप्लीट नहीं हुआ है, पता नहीं मैं अपना फाइनल प्रोजेक्ट कैसे कंप्लीट करूँगा। यहाँ पे जो स्काई होता है वो अपने फ़ोन को ही देखकर स्माइल कर रहा होता है। यहाँ पर फिर उससे रेन कहने लगता है अरे वैसे तुमने अपने और पाई के रिलेशन के बारे में मुझे कुछ अपडेट नहीं दिया है, बताओ ना मुझे कि तुम दोनों के बीच में सब कुछ कैसा है। यहाँ पर उसे कोई जवाब नहीं देता है स्काई और चुप हो जाता है। इसके बाद हमें फ्लैशबैक दिखाया जाता है स्काई का, जहाँ पर वो अपने डैड से कहता है कि उसे आगे की स्टडी के लिए बैंकॉक जाना है। सो उसके डैड उसे परमिशन दे देते हैं। यहाँ पे वो काफ़ी खुश नजर आता है। साथ में फिर दिखाया जाता है स्काई को बैंकॉक में रहते हुए उसके फ्रेंड्स के साथ, जहाँ पे वो कुछ गलत हरकतें सीखता है, जैसे कि स्मोकिंग करना। यहाँ पे उसकी फ्रेंड उसे स्मोकिंग करना सिखाते हैं कि ये काफ़ी कूल होता है, तुम भी ट्राई करो। तो स्काई भी कुछ ऐसा ही वहाँ पे फेक करने लगता है। साथ में उसके दोस्त उसे ड्रिंक करना भी सिखाते हैं। तो एक दिन दिखाया जाता है जब अपने फ्रेंड्स के साथ एक पब में ड्रिंक कर रहा होता है स्काई, तो वहाँ पे एक पर्सन एंट्री लेता है जिसका नाम गन है। यहाँ पर उस पर्सन को काफ़ी ध्यान से देखने लगता है स्काई, जैसे कि वो उसे पसंद आ गया हो। सो यहाँ पे होता भी कुछ ऐसा ही है, स्काई और गन एक दूसरे को पसंद करते हैं, डेट करने लगते हैं, सेक्स वगैरह भी करते हैं। यहाँ पर स्काई उससे कहता भी है कि पीगन मैं तुमसे बहुत प्यार करता हूँ। इसी के साथ फिर हमें दिखाया जाता है जब नेक्स्ट टाइम अपने फ्रेंड्स के साथ ड्रिंक करने के लिए स्काई आता है तो यहाँ पे एक फ्रेंड उसका नोटिस करता है कि स्काई की नेक पे काफ़ी सारे चोटों के निशान हैं। यहाँ पर वो उससे पूछता है कि ये सब कुछ किसने किया है, क्या गन ने किया है, तुम मुझसे ब्रेकअप क्यों नहीं कर लेते, वो तुम्हें टॉर्चर करता है। स्काई उससे कहता है नहीं, गन ने कुछ नहीं किया है, मैं सिर्फ सीढ़ियों से गिर गया था। यहाँ पर उसका फ्रेंड नोटिस करता है उसके हाथ को, तो वहाँ पे कुछ सिगरेट के जले हुए निशान होते हैं। यहाँ पर उसका फ्रेंड फिर कहता है कि वो तुम्हें टॉर्चर कर रहा है, वो तुम्हें सिगरेट से जला रहा है और तुम कहते हो कि वो सब कुछ उसने नहीं किया है। लेकिन यहाँ पर स्काई अपने सारे फ्रेंड की बातों को नहीं सुनता और कहता है उसने कुछ नहीं किया, ये सब कुछ मैंने ही किया है। साथ में दिखाया जाता है कि गन बहुत बुरी तरीके से ट्रीट करता था स्काई को। जब भी वो दोनों एक साथ होते थे तो यहाँ पर स्काई उससे कहता था कि प्लीज़ मेरे साथ ऐसा मत करो, नॉर्मल बिहेव करो। लेकिन गन उसे कहता था नहीं, मुझे यही सब करने में ज़्यादा मज़ा आता है और वैसे भी तुमने कहा है ना तुम मुझसे प्यार करते हो, अगर तुम मुझसे प्यार करते हो तो मुझे ये सब कुछ करने दो। एक तरीके से इमोशनल ब्लैकमेल यहाँ पे गन उसे कर रहा होता है बार बार। स्काई उसे रोकने की कोशिश करता है बट गन उस पर इतना ज़्यादा हावी रहता है कि वो कुछ कर ही नहीं पाता। यहाँ पे दिखाया जाता है क्लियरली कि किस तरीके से स्काई को टॉर्चर किया था गन ने। यहाँ पर ये सिलसिला इतना ही नहीं होता, इसके बाद और भी ज़्यादा बढ़ जाता है। आगे हमें दिखाया जाता है कि गन एक बार अपने फ्रेंड्स को बुलाता है। स्काई कहता है कि तुम अपने फ्रेंड्स को यहाँ पे क्यों लाए हो, तो गन उससे कहता है क्योंकि मैं तुम्हें सरप्राइज़ देना चाहता हूँ, तुम्हारे लिए सरप्राइज़ है, आज हम सब मिलके एंजॉय करेंगे। यहाँ पर स्काई काफ़ी ज़्यादा रोने लगता है और कहता है प्लीज़ मुझे जाने दो, मुझे ये सब कुछ नहीं करना है। लेकिन गन नहीं सुनता और गन से वो रिक्वेस्ट करता है और कहता है तुम तो मुझसे प्यार करते हो ना, तो तुम मेरे साथ ऐसे कैसे कर सकते हो। लेकिन यहाँ पर गन उससे कहता है प्यार और तुमसे नहीं, तुम बहुत अनोइंग हो, तुम बहुत बोर हो और मैं तुमसे बोर हो चुका हूँ। यहाँ पे दिखाया जाता है कि गन और उसके फ्रेंड मिलके भी काफ़ी ज़्यादा टॉर्चर करते हैं स्काई को। यहाँ पर ये सारी चीज़ें हमें क्लियरली दिखाई जाती है। तो यहाँ पे दिखाया जाता है इन सब चीज़ों के फिर से सपने आ रहे होते हैं स्काई को। स्काई की आंखें खुल जाती है रात के समय में और वो काफ़ी ज़्यादा डरने लगता है और कहता है ये सारे बुरे सपने मुझे क्यों आते हैं, क्यों मैं इन चीज़ों को भूल नहीं जाता। यहाँ पे वो रोने लगता है और कहता है मैं क्या करूँ। यहाँ पे काफ़ी परेशान होता है स्काई। तभी उसके पास कॉल आती है पाई की। पाई उससे कहता है क्या तुम मुझे मिस कर रहे हो। यहाँ पर स्काई रोता रहता है, कोई जवाब नहीं देता। तो पाई उसकी रोने की आवाज़ सुन के परेशान हो जाता है और कहता है स्काई क्या हुआ है, कुछ तो बोलो, क्या बात है, मुझे जवाब दो, मैं परेशान हूँ तुम्हारे लिए, क्या हो गया है बेबी। इस तरीके से यहाँ पे पाई उससे पूछने लगता है। तो यहाँ पर स्काई अपने आप को थोड़ा सा संभालता है और पाई से कहता है कि मैंने एक बुरा सपना देखा है। और वो आगे कहने लगता है कि तुम पूछ रहे हो ना कि मैं तुम्हें मिस कर रहा हूँ या फिर नहीं, तो मैं तुम्हें बहुत मिस कर रहा हूँ। यहाँ पर उसे कहने लगता है पाई क्या तुम ठीक हो। स्काई कहता है नहीं मैं ठीक नहीं हूँ। यहाँ पर उससे कहता है पाई कि तुम अपना ख्याल रखो। स्काई उससे कहने लगता है क्या तुम प्लीज़ जल्दी से जल्दी मेरे पास वापस आ सकते हो। तो यहाँ पे पाई उससे कहता है ठीक है मैं बस अभी आ रहा हूँ। तो यहाँ पर वेट करने लगता है स्काई पाई का। दूसरी साइड दिखाया जाता है पाई को। यहाँ पर वो फिर कहने लगता है पायु से कि मैं अब आगे रेस नहीं करने वाला क्योंकि स्काई कुछ ठीक नहीं है, मैं उसके पास वापस जा रहा हूँ। पायु उससे कहता है ठीक है तुम जा सकते हो। फिर हम देखते हैं जब वो वहाँ से जा रहा होता है तभी वहाँ पे गन और उसका फ्रेंड आ जाता है और वो दोनों कहने लगते हैं पाई से कि पाई हमने तुम्हारे बॉयफ्रेंड को देखा है, वो काफ़ी क्यूट है। पाई उनसे कहता है कि तुमने मेरे बॉयफ्रेंड को कहाँ देख लिया। तो वो कहते हैं एक्चुअली जो तुमने फ़ोटोज़ पोस्ट किए थे हमने उसमें देखा है, काफ़ी ज़्यादा शो ऑफ कर रहे हो तुम अपने बॉयफ्रेंड का और वो काफ़ी क्यूट भी है। तो यहाँ पे पाई तारीफ़ करने लगता है स्काई की, कहता है हाँ वो काफ़ी क्यूट और काफ़ी हम्बल है, लेकिन उन्हें वार्निंग भी देता है कि मेरे बॉयफ्रेंड से तुम लोग दूर रहना। तो वो लोग बहुत नॉर्मली बिहेव करते हुए कहते हैं हाँ हाँ हम तो दूर ही है। पाई उनसे कहता है कि मुझे काम है तो मैं जा रहा हूँ। यहाँ पर वो दोनों फिर पाई से कहने लगते हैं कि नेक्स्ट रेस में तुम अपने साथ अपने बॉयफ्रेंड को भी लेकर आना। वहाँ हमें दिखाया जाता है कि गन और उसके फ्रेंड के माइंड में कोई ना कोई प्लान चल रहा होता है।